नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ग्रामीण ज्ञान धारा यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे संविधान के भाग तीन के बारे में। भाग तीन का नाम है मूल अधिकार और इसमें अनुच्छेद हैं बारह से पैंतीस। तो सबसे पहले हम इनको याद करते हैं। लगभग परीक्षा में प्रश्न बनते हैं और इनमें जो मूल पाठ है यानी जो बेर एक्ट है उसमें से प्रश्न आते हैं। तो मूल अधिकार के भाग भी हैं, जैसे पहला भाग है साधारण, दूसरा है समता का अधिकार, तीसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, चौथा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, पांचवा है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, छठा है संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, सातवां है कुछ विधियों की व्यावृत्ति, फिर है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इस प्रकार से इनका उपविभाजन किया गया है। तो मूल अधिकारों का उपविभाजन किस प्रकार किया गया है? साधारण में, समता के अधिकार में, स्वतंत्रता के अधिकार में, शोषण के विरुद्ध अधिकार में, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार में, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार में, कुछ विधियों की व्यावृत्ति और संवैधानिक उपचारों के अधिकार में। अनुच्छेद बारह और तेरह हैं साधारण में, समता के अधिकार में अनुच्छेद चौदह से अठारह है, स्वातंत्र्य अधिकार में अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक हैं, शोषण के विरुद्ध अधिकार में अनुच्छेद तेईस से चौबीस तक हैं, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार में पच्चीस से अट्ठाईस तक अनुच्छेद हैं, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार में उनतीस से तीस तक अनुच्छेद हैं और कुछ विधियों की व्यावृत्ति में अनुच्छेद इकतीस क से इकतीस ग तक अनुच्छेद हैं। संवैधानिक उपचारों का अधिकार में अनुच्छेद बत्तीस से अनुच्छेद पैंतीस तक अनुच्छेद हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं साधारण अनुच्छेद बारह, इसमें परिभाषा है। अनुच्छेद तेरह में मूल अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां। अब देखते हैं समता का अधिकार, अनुच्छेद चौदह से अठारह। अनुच्छेद चौदह का क्या नाम है? विधि के समक्ष समता। अनुच्छेद पंद्रह धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध। अनुच्छेद सोलह लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता का अंत। अनुच्छेद अठारह उपाधियों का अंत। अब आते हैं अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक स्वातंत्र्य अधिकार। अनुच्छेद उन्नीस वाक स्वातंत्र्य आदि विषय कुछ अधिकारों का संरक्षण। अनुच्छेद बीस अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण।
अनुच्छेद 21 प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। अनुच्छेद 21 के शिक्षा का अधिकार। अनुच्छेद 22 कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण। अनुच्छेद 23 और 24 है शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो अनुच्छेद 23 में है मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम का प्रतिषेध। अनुच्छेद 24 में कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। अनुच्छेद 25 से 28 धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है। अनुच्छेद 25 अंतःकरण की और धर्म के अबाध्य रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। अनुच्छेद 26 धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। अनुच्छेद 27 किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता। अनुच्छेद 28 कुछ शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता। अनुच्छेद उनतीस से 30 में है संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। अनुच्छेद उनतीस अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण। अनुच्छेद 30 शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार। अनुच्छेद 31 क से घ तक कुछ विधियों की व्यावृत्ति है। अनुच्छेद 31 क संपदाओं आदि के अर्जन के लिए उपबंध करने वाली विधियों की व्यावृत्ति। अनुच्छेद 31 ख कुछ अधिनियमों और विनियमों का विधिमान्यकरण। अनुच्छेद 31 ग कुछ निदेशक तत्वों को प्रभावी करने वाली विधियों की व्यावृत्ति और अनुच्छेद 31 ग का लोप कर दिया गया है और अनुच्छेद 31 का भी लोप कर दिया गया है। आपको पता है अनुच्छेद 31 में क्या था? संपत्ति का अनिवार्य अर्जन था जिसका लोप कर दिया गया है। और यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनता है कि अनुच्छेद 31 का लोप किस विधान संशोधन के अंतर्गत किया गया, तो आप नीचे कमेंट में मुझे अवश्य बताएं। फिर अनुच्छेद 32 से 35 तक है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अनुच्छेद 32 इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए उपचार। अनुच्छेद 33 इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों का बलों आदि को लागू होने में उपांतरण करने की संसद की शक्ति। अनुच्छेद 34 जब किसी क्षेत्र में सेना की विधि प्रवृत्त है तब इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों पर निर्बंधन। अनुच्छेद 35 इस भाग के उपबंधों को प्रभावित करने के लिए विधान। तो ये हो गए अनुच्छेद 12 से 35 तक। इन अनुच्छेदों को विस्तार से जानेंगे हम अगले वीडियो में। बने रहिए ग्रामीण ज्ञान धारा यूट्यूब चैनल के साथ। और अभी तक यदि चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।